दोस्तों नमस्कार, जय महाकाल। जैसा कि हम लोग लास्ट क्लास में हम लोग जब मीटिंग कर रहे थे तो डिस्कस किया था कैश फ्लो स्टेटमेंट। <clears throat> तो यही था कि वो हमने एक टॉपिक ऐसी डिस्कशन के लिए ले लिया था, लेकिन मैं समझता हूँ कि उसी को हमें थोड़ा सा और आगे बढ़ा देना चाहिए ताकि वो जो चीज़ें पिछली क्लास में मीटिंग में हम लोग कर रहे थे वो और थोड़ी सी क्लियर हो जाए और उसके बाद फिर नेक्स्ट मीटिंग से पूरा प्लान करेंगे कि हमें रेशो एनालिसिस से स्टार्ट करना है। पहले हम रेशोज पढ़ेंगे, मतलब रेशोज को समझ लेंगे, डिस्कस कर लेंगे। फिर जब रेशो एनालिसिस खत्म हो जाएगा तो फिर हम कैश फ्लो पे आएँगे। और रेशो और कैश फ्लो इनके साथ साथ में फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि इनके साथ में हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की डिटेल समझने को मिलेगी, क्योंकि रेशो एनालिसिस और कैश फ्लो दोनों के दोनों फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एनालिसिस करने के टूल्स हैं दोस्तों। और एक टूल और होता है, बड़ा गजब का टूल है, टूल इन द सेंस की एक स्टडी है कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स की। जब हम स्टेटमेंट्स में कंपैरिजन करते हैं तो ये तीन टूल तो बहुत ही लाजवाब है। इसके अलावा फंड फ्लो स्टेटमेंट भी होती है टूल के लिए, फंड फ्लो स्टेटमेंट भी बनाया जाता है। जैसे कि हम कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं, इस तरीके से फंड फ्लो भी बनाया जाता है। तो fund flow statement, cash flow statement, ratio analysis, comparative statements, break even point, ये सभी टूल्स होते हैं जो हमारे कंपनी में या किसी भी बिजनेस में जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं, यानी कि ट्रेडिंग पी एंड एल और बैलेंस शीट होती है, उसको एनालिसिस करने का काम करते हैं अपने अपने ढंग से। एनालिसिस को अगर मैं दूसरी भाषा में बोलूं, जैसे जिस भाषा को मेडिकल साइंस यूज करता है, पोस्टमार्टम। तो पोस्टमार्टम में हम क्या करते हैं, क्या देखते हैं, क्या मिलता है हमें पोस्टमार्टम से? हमें पोस्टमार्टम से पूरा उसका एक जो इंसिडेंस जो हुआ उसकी पूरी डेप्थ एनालिसिस मिलती है, पूरी डेप्थ रिपोर्ट मिलती है कि घटना में किस तरीके से ये डेथ हुई, इसके पीछे क्या वजह रही, क्या कॉज हुए, किस तरीके से ये चीजें हुई हैं, वो सब कुछ सामने निकल के आता है पोस्टमार्टम से। तो जैसे पोस्टमार्टम से बहुत कुछ निकल के आ जाता है डिटेल में सब चीजें, उसी तरीके से ये टूल्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की एनालिसिस करके हमें बहुत हद तक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का या बिजनेस का पोस्टमार्टम करने में हेल्प करते हैं।
ये इनकी इंपॉर्टेंस है। तो जो कैश फ्लो की बात हम पिछली क्लास में कर रहे थे तो उस कैश फ्लो में हमने क्या देखा, क्या समझा था, हम डिस्कशन में क्या हम कर रहे थे। हमने कहा था कि तीन तरीके की एक्टिविटी है कैश फ्लो जो कैश फ्लो है उसके अंदर तीन एक्टिविटी वो तीन एक्टिविटी हमारी क्या थी? मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ। हमारी तीन एक्टिविटीज़ जो थी, उनमें नंबर वन ऑपरेटिंग एक्टिविटी थी, जिसको हम पूरा बोलते हैं cash flow from operating activity. दूसरे नंबर पे थी cash flow from investing activity, और तीसरे नंबर पे हमने बात करी थी cash flow from financing activity. तो किसी भी बिज़नेस को अगर ये पता करना है आपको किसी भी बिज़नेस का कि भाई बिज़नेस के अंदर जो कैश का यूटिलाइजेशन है, वो कहाँ पे और कैसे हो रहा है। बिज़नेस के लिए जो मैनेजमेंट है उनका, वो बिज़नेस को आगे फोकस कर रहा है बहुत बड़ी प्लानिंग के साथ में या सिर्फ़ ऐसे ही चला रहा है। देखिए, बहुत चीज़ें होती हैं, हम और आप भी बिज़नेस अगर करते हैं तो कई बार तो हमारे हमारे बिज़नेस का मोटो ये होता है कि बस चलता रहे, पैसा आ रहा है, वर्किंग कैपिटल से बिज़नेस चल रहा है, प्रॉफिट जो होता है अपना उसको घर ले जाते हैं, उससे अपना घर का खर्चा चल रहा है और बस ऐसे ही चलता रहे, मुझे कुछ ज़्यादा इच्छा नहीं है। कुछ कुछ लोग ऐसे ऐसे बात करते हैं, तो वो भी एक अपनी अप्रोच है। और कुछ लोगों का ये विजन होता है, नहीं अगले पाँच साल में ना इस बिज़नेस को ना, ये जो मैंने ढाबा है ना, इस ढाबे को ना होटल में बनाना है, कन्वर्ट करना है। होटल बन गया तो नहीं, अब फाइव स्टार होटल में कन्वर्ट करना है। फाइव स्टार होटल हो गया तो अब पूरे इंडिया में चेन बनानी, इंडिया में चेन बन गई तो अब जरा वर्ल्ड में भी देखें, एक दो और कंट्रीज़ में देखें, ये चलता रहता है उनका। क्यों? वो एक अपनी इस एजम्पशन पे काम करते हैं कि बिज़नेस गोइंग कंसर्न कंसेप्ट है, बिज़नेस हमेशा चलता रहेगा और बिज़नेस को हमेशा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देनी है। तो जब हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आपको पता है किसी भी बिज़नेस में बिना पैसे के आ ही नहीं सकता। तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए हमें बिज़नेस का कैश फ्लो जानना बहुत ज़रूरी है। कुछ बिज़नेस के कैश फ्लो इतने शानदार हैं, मतलब आप देखेंगे तो आपको लगेगा बहुत बढ़िया है, लेकिन वो अपने उस कैश फ्लो को, यानी कि जो उनका पैसा आ रहा है और जा रहा है, देखिए फ्लो का मतलब मैंने पिछली बार भी बोला था, फ्लो फ्लो मतलब कि इनफ्लो भी होगा और आउटफ्लो भी होगा। तो फ्लो में पैसा आएगा भी, यानी कि कैश का इनफ्लो, और पैसा जाएगा भी, कैश का आउटफ्लो।
तो पिछले डिस्कशन में राजेश जी ने भी, राठौर साहब ने भी, सबने, जीतू भाई ने भी ये बात करी थी कि भाई ये देखना इंपॉर्टेंट है कि पैसा जा कहाँ रहा है, पैसा, पैसे का यूज़ कहाँ हो रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए, अपने आप ही डिस्कशन से चीज़ें निकल के आ रही थी और बिल्कुल सही बात है। तो मेरा कहने का मतलब है कि पैसे का इनफ्लो और आउटफ्लो जब हम कैश फ्लो से देखेंगे, मैंने ये भी बात अभी बताई कि बहुत बिज़नेस ऐसे हैं जिनका कैश फ्लो बहुत अच्छा है, जिनके पास बहुत कैश है, लेकिन फिर भी उनके बिज़नेस में प्रोग्रेस नहीं है। क्या वजह है? और कुछ लोगों के पास में अपना पैसा नहीं है, बल्कि उधार लेके लगा रहे हैं बिज़नेस में और फिर भी बिज़नेस फैल रहा है, और फिर भी बिज़नेस के अंदर और कैश फ्लो इतना बढ़िया भी नहीं है, लेकिन फिर भी बिज़नेस ग्रो कर रहा है। आपको लगेगा ऐसा कैसे? देखिए, कैश फ्लो इसी बात को बताता है कि बिज़नेस में एक रुपया भी है अगर, तो उस एक रुपए का प्रॉपर बेस्ट यूटिलाइजेशन होना चाहिए। ये एक मेन ऑब्जेक्ट है, मतलब ऑब्जेक्ट्स में से एक मेन ऑब्जेक्ट्स में से एक ऐसा ऑब्जेक्ट है कैश फ्लो का, ठीक है। तो <clears throat> सबसे पहली चीज़ ये होगी। दूसरे नंबर पे ये जो तीन एक्टिविटी की मैं बात कर रहा हूँ कैश फ्लो में, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग की, इसमें अब समझने वाली बात यह है कि किसको कहाँ पे लेना है, ठीक है। अब ऑपरेटिंग एक्टिविटी में अगर कैश का फ्लो हो रहा है, यानी कि पैसा आ रहा है और जा रहा है, तो वो हमारे रोज़मर्रा के बिज़नेस को, हमारे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बिज़नेस को, ईयर ऑन ईयर बिज़नेस को प्रदर्शित करता है और ये बताता है कि हमारे बिज़नेस में लिक्विडिटी में कोई परेशानी नहीं है, हमारे बिज़नेस की लिक्विडिटी में कोई परेशानी, मतलब कि <clears throat> हम जो बिज़नेस कर रहे हैं उसके अंदर जो डेली रूटीन में जो भी हमारा बिज़नेस चलता है वहाँ कोई समस्या नहीं आ रही है, मज़ा आ रहा है बिज़नेस में। अब दूसरे नंबर पे जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है वो इस बात को प्रदर्शित करती है, वो इस बात को रिप्रेजेंट करती है कि बिज़नेस में इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है या कितना इन्वेस्टमेंट करने की प्लानिंग है मैनेजमेंट की, इस बात को इन्वेस्टिंग एक्टिविटी प्रदर्शित करती है। और बिज़नेस में इन्वेस्ट करने के लिए या बिज़नेस को चलाने के लिए, देखिए दोनों चीज़ें अलग अलग हैं। बिज़नेस चलाना यानी कि ऑपरेटिंग, बिज़नेस चलाने के लिए या बिज़नेस में इन्वेस्ट करने के लिए हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी का सहारा लेते हैं कई बार, और कई बार नहीं लेते हैं। तो जो फाइनेंसिंग एक्टिविटी है तीसरे नंबर की, जो कैश फ्लो स्टेटमेंट में cash flow from financing activity है, वो इस बात को बताती है कि जो हमारी फाइनेंस की जो एक्टिविटी चल रही है बिज़नेस में, जो मैनेजमेंट फाइनेंसिंग एक्टिविटी कर रहा है, उसमें वो कर्जा ले रहा है या कर्जे को चुका रहा है? कहने का मतलब है कि जो वो डेट्स को कम कर रहा है, डेट्स को रिड्यूस कर रहा है या अपने क्रेडिट को बढ़ा रहा है। और अगर क्रेडिट को बढ़ा रहा है तो किस लिए बढ़ा रहा है? सिर्फ मौज मस्ती के लिए बढ़ा रहा है और बाद में विलायत भाग जाएगा? कर रहे हैं ना लोगों ने ऐसे किया होगा कई बिजनेस के, आप समझ रहे होंगे मैं क्या बोल रहा हूँ कि भाई डेट्स ले लिए, मतलब बहुत सारा कर्जा बढ़ा लिया और उसके बाद में ठीक है निकल लेंगे विदेश, यहाँ दारू पी रहे हैं वहाँ बियर पी लेंगे, ऐसे ही है ना। तो इस तरीके का मैनेजमेंट की अप्रोच है, या मैनेजमेंट ने इसलिए कर्जा लिया है कि उसको नेक्स्ट बिजनेस के लिए इन्वेस्ट करना है या अपने ही बिजनेस में और इन्वेस्टमेंट करना है, या बिजनेस जो चल रहा है उसको चलाने में तो दिक्कत आ रही है। तो ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी बताएगी। तो देख रहे हैं तीन एक्टिविटी पूरा चिट्ठा खोल के रख देंगी कैश से रिलेटेड चीज का, क्योंकि cash he life blood of the business है। और कैश के ऊपर ये तीनों एक्टिविटी पूरे डिटेल में हमें बताती हैं। बस उसको देखने का तरीका अलग होना चाहिए दोस्तों। और मैं आपको एक बात बताऊं, कैश फ्लो स्टेटमेंट जब आप फाइनेंसिंग सेक्टर का देखेंगे तो कुछ और चश्मे से देखेंगे, रियल एस्टेट का देखेंगे तो कुछ और चश्मे से देखेंगे, कंज्यूमर गुड्स एंड बिहेवियर का जो बिजनेस है उसके कैश फ्लो को देखेंगे तो किसी और चश्मे से देखेंगे। इसलिए चश्मा अलग-अलग होगा। इस तरीके से सुधीर शर्मा वाला चश्मा होना जरूरी है, समझ रहे ना। तो मतलब कहने का यह है कि कैश फ्लो स्टेटमेंट में जो तीनों एक्टिविटीज हैं वो अलग-अलग सेक्टर में और अलग-अलग बिजनेस में अलग-अलग इंपॉर्टेंस रखती हैं। पर ओवरऑल एक इंट्रो पार्ट में हमें क्या देखना है मोटा-मोटा, वो ये देखना है कि ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग। अब सबसे पहली चर्चा मैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के ऊपर कर रहा हूं, जो पिछली क्लास में भी हमने करी थी। पिछली मीटिंग में हमने इन्वेस्टिंग पे जब काम करा था और बात कर रहे थे तो डीएलएफ की एक चर्चा कर रहे थे। तो ये अब मैं आज आपको बिल्कुल स्क्रीनर पे ले रहा हूं, स्टॉक स्क्रीनर वाला जो पिछली क्लास में जीतू भाई बोल रहे थे, तो स्क्रीनर पे चल रहे हैं और वहां से मैं थोड़ा सा आपको एक क्लू दूंगा और समझाने की कोशिश करूंगा। उससे पहले मैं बता दूं, ऑपरेटिंग एक्टिविटी किसी कंपनी की अगर प्लस में है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कैश अगर प्लस में है, माइनस नहीं है, प्लस होता जा रहा है, प्लस होता जा रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। चाहे वो अब मैंने कहा ना, चाहे वो बैंकिंग बिजनेस है, चाहे वो रियल एस्टेट का बिजनेस है, चाहे कंज्यूमर का है, चाहे IT sector का है, और चाहे ऑटो का है, स्टील है, मेटल, कुछ भी कहीं भी ऑपरेटिंग एक्टिविटी में अगर कैश में बढ़ोतरी हो रही है, that is good.
अब बात आती है इन्वेस्टिंग की। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में अगर cash flow from investing activity minus में है तो इसका कतई ये मतलब नहीं है कि कंपनी बिजनेस बेकार है। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कैश का माइनस होना गुड साइन है, गुड साइन। क्यों? क्योंकि उसने इन्वेस्टमेंट किया है, इसलिए उसका पैसा माइनस में आउटफ्लो हुआ है। <clears throat> समझिएगा, मान लीजिए हमारे पास एक प्लांट है, दस लाख रुपए का एक प्लांट है। कंपनी ने सोचा कि ऐसे चार प्लांट और खरीदने हैं, तो दस लाख का जो एक प्लांट है बाजार में, वो चार प्लांट और लगाने, यानी कि चालीस लाख रुपए और चाहिए। अब इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में उसके चालीस लाख रुपए नहीं है, देखा उसने, उसने देखा तो देखा तीस लाख है, उसने तीस लाख इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से निकाले और चालीस लाख के प्लांट लिया है, दस लाख उधार नेगेटिव। अब प्लांट चार आ गए, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का cash flow minus ten lakh हो गया, माइनस टेन लाख हो गया। हमने चेक किया, हमने देखा तीस तो इसके ये गायब हो गए जो पहले से प्लस थे, और दस लाख और माइनस में हो गया। किस लिए हुआ ये? ये हुआ क्यों हुआ? इसलिए पता लगाया कंपनी ने जमशेदपुर में बहुत बड़ा प्लांट लगाया है, कंपनी ने असम में बहुत बड़ा प्लांट लगाया है, कंपनी कोयम्बटूर में एक प्लांट लगाने की तैयारी कर रही है। टेलीविजन वालों ने और बता दिया, टीवी बता देगा, अखबार बता देगा, मनी कंट्रोल, गूगल सब बताएँगे। फिर हम एक दूसरे को व्हाट्सअप फोन करेंगे और उस पे फिर वो भाई ये मैसेज फला कंपनी ये वो, ये सब बातें बाद में होंगी। पहले फंडामेंटल एनालिस्ट, रिसर्च एनालिस्ट इस बात को भांप लेगा इस डाटा से। ये जो डाटा चेंज हो रहा है, ये जो डाटा के अंदर बदलाव परिवर्तन होता है, इनसे हमें गैस करना है, भापना है कि कुछ तो पक रहा है, और वो कुछ दिन बाद, साल छह महीने बाद सबके सामने आ जाता है। और उसके बाद में तो फिर तो हम और आप सब बराबर ही हैं, उसमें क्या है, फिर तो और आदमी स्मार्ट बनता है। देखो मुझे पता है ये बात, देखो मुझे पता है ये बात, पता होता कुछ नहीं होता जब तक तो जूस निकल चुका होता है स्क्रिप्ट का। पचास रुपए की चीज चार सौ रुपए की हो गई होती है, फिर हम चार सौ रुपए पे खरीद के साढ़े चार सौ के टारगेट दे के खुश हो जाते हैं और ताली बजाते हैं, देखो टारगेट अचीव हो गया। चालीस पचास साठ रुपए थोड़ी टारगेट होता है। मार्केट गिरती है तो उसमें स्टॉप लॉस हो जाता है, फिर उसमें, उसमें घबराना शुरू, यार ये हो गया वो हो गया, चलो भाई चलो निकलो, निकलो, बस्ता बंद करो और निकलो।
वो एक अलग स्टडी है दोस्तों, मैंने कहा ना वो एक अलग चीज है। यहाँ तो जब हम डिस्कशन पे आएँगे तो बहुत कुछ है, खत्म ही नहीं होगा। तो मैंने इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के ऊपर एक उदाहरण दिया है छोटा सा। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी समझिए। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी में क्या हुआ, कंपनी को लगा कि और चार प्लांट लगाने हैं और उसको फोर्टी लाख की और जरूरत है। जब फोर्टी लाख की और जरूरत है, उसने बैंक को अप्लाई किया, बैंक ने लोन दिया, बैंक ने लोन दिया बीस लाख का, उसको बीस लाख की और जरूरत है, उसने क्या करा, डिबेंचर इशू कर दिए, डिबेंचर इशू कर दिए बीस लाख के, बीस लाख का लोन ले लिया, चालीस लाख रुपया फिर आ गया। देखिए एक छोटा उदाहरण दे रहा हूँ, लाखों में बात कर रहा हूँ, करोड़ों अरबों की बातें मेरे को आती नहीं, उतना जीरो वीरो इतना लगाना नहीं है, छोटे छोटे पैसों की बात करेंगे, छोटे छोटे उदाहरण देते हैं हम। बीकॉम एमकॉम के बच्चों को, बारहवीं क्लास के बच्चों को तो वही दिमाग में ज्यादा रहते हैं। हालाँकि एग्जाम्पल तो आप रियल उसमें आएँगे भी, उसमें भी देखेंगे। तो मतलब अब उसने फिर से उसको लिया, अब की बार क्या हुआ, अब जो उसने बोला ना कोयम्बटूर में प्लांट लगाएँगे और एक और लगा देंगे, मेरठ में भी लगा देंगे, दिल्ली में भी लगा देंगे, तो मतलब कहने का यह है कि इन्वेस्टमेंट के लिए उसने लोन भी ले लिया है, इन्वेस्टमेंट के लिए अपने कैश को भी खत्म कर दिया है। अब यहाँ पे कंपनी पे डेट्स आ गए हैं दोस्तों, लेकिन डेट्स उसने जुआ खेलने के लिए नहीं यूज किया है। अब यहाँ पे हमें ये देखना है, अब यहाँ पे रेशियो एनालिसिस हेल्प करेगा हमें कि कंपनी वाकई में सॉल्वेंट है या इंसॉल्वेंट हो सकती है। अगर उसने डेट नहीं चुकाए तो झटके में एकदम बिल्कुल सड़क पे आ जाएँगे ये, या ठीक ठाक है। आप देखते नहीं है बहुत छोटी छोटी टटपूंजिया कंपनियाँ आजकल भागे जा रही है, भागे जा रही है। वो क्यों भाग रही है पता है? मार्केट सिनेरियो सेंटीमेंट ऐसे हैं, जिस दिन उसमें फंसेंगे तो फंसे ही रह जाएँगे, तो पैसा निकलता नहीं है उसमें से, तो फिर पैसा राख हो जाता है। तो बहुत मजबूत स्ट्रक्चरल ग्रोथ वाले कंपनीज पे ही हमें काम करना है, सदाबहार बिजनेस में काम करना है, तो वहाँ पैसा बनना ही बनना है। देर सवेर हो जाती है, लेकिन ये नहीं है कि दस दिन में देखो यहाँ पे दुगना हो गया, चार गुना हो गया। अभी आपने देखा नहीं, बहुत जल्दी में मैंने खुद ने उसमें बीस हजार रुपए डाल दिए थे, बीस हजार के चालीस हजार हो गए। बताऊँ, रामा स्टील आप देखो उन्नीस बीस दिसंबर को दो सौ बीस, दो सौ सोलह, दो सौ बारह खूब मिल रहा था खूब, और आज चार सौ चालीस, चार सौ बत्तीस, चार सौ पैंतीस, तो दस दिन बारह दिन में डबल हो गया। हम्म स्टील एक्सचेंज ऑफ इंडिया देखो भयंकर परफॉर्मेंस।
2017 में आप चार्ट देख लीजिए, आप, आप लोग तो चार्ट के महारथी हैं सर, मैं तो चार्ट वार्ट भी इतना ज्यादा जानता भी नहीं हूँ, बहुत कम, अभी तो सीख ही रहा हूँ मैं, मुझे नहीं आता इतना चार्ट वार्ट, लेकिन 2017 का चार्ट आप देख लीजिए, ऑपरेटर ने कैसा भेके मारा, 170 80 मेरे ख्याल में 200 के आसपास ट्रेड कर रहा था, और ऑपरेटर ने ध सर्किट और ध सर्किट पता कहाँ लाके रख दिया स्टील एक्सचेंज को 28 रुपए पे, 200 रुपए की चीज को 28 रुपए में कर दिया 2017 से, और अब तक बिल्कुल 28 30 35 रुपए तक रेंगता रहा, पैसे को बिल्कुल कूड़ा कर दिया, और अब फिर से उसे बढ़ा दिया। स्टील एक्सचेंज ऑफ इंडिया के कंपनी सेक्रेटरी से कभी बात करिए आपसे ढंग से, आपके जवाब नहीं देगा, अपने कुछ भी चीजें पॉलिसी डिस्क्लोज नहीं करेगा। कंपनी के नाम पे दो कमरे हैं, बना दिया स्टील एक्सचेंज ऑफ इंडिया, एक बहुत बड़ा कारखाना बना दिया, जेएसडब्ल्यू, जेएसडब्ल्यू स्टील का कारखाने को अपने प्रोफाइल में लगा के बैठे हुए हैं। ये सब चल रहा है, ये एक नहीं, पता नहीं अनेक कंपनीज हैं, पता नहीं क्या क्या चलता है, ये सब इसी दौर में चलता है। जैसे 2006-7 में चला था और 8 में फिर क्या हुआ उनका, ऐसे ही यहाँ पे अभी वही दौर चल रहा है। 22 23 24 हो गया, हो सकता है 25 में कुछ क्या पिक्चर हो, भगवान जाने। खैर चलिए अपनी बात पे आते हैं। तो कहने का मतलब है तीनों एक्टिविटीज की ये इंपॉर्टेंस है। अब इसमें मैं आपको बता दूं, मैंने क्या बोला, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में पॉजिटिव कैश का होना अच्छी बात है, इन्वेस्टिंग में माइनस है, नो डाउट, क्यों है माइनस मैंने बता दिया, इंपॉर्टेंस है, माइनस मतलब अच्छी चीज है, वो वो देखना पड़ता है फिर कि क्यों अच्छी है। और फाइनेंसिंग में भी अगर वो माइनस है तो ठीक है, अगर फाइनेंसिंग प्लस हो रही है और ऑपरेटिंग भी प्लस हो रही है और केवल इन्वेस्टिंग माइनस है, ये और भी बेहतरीन है, ये और भी बढ़िया है। अब हर बिजनेस में अलग-अलग तरीके से उसको देखा जाएगा। फिलहाल अभी मैं जैसे स्टॉक स्क्रीनर पे चल रहा हूं, तो मैंने अभी कल भी एक वीडियो में अपना मैंने शेयर किया था दोस्तों, बीईएल को किया था ना, बीईएल के बारे में बोला था ना मैंने कि बीईएल अच्छा लग रहा है मुझे, तो वो बीईएल क्या ही हम कैश फ्लो देख लेते हैं। चलिए, ये फ्री का एक सॉफ्टवेयर होता है ना स्क्रीनर, वो क्या है ये जो लिंक होते हैं, इनसे आप लग सकते हैं। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है, देख लेते हैं साहब। देखिए इसके कैश फ्लो पे अगर हम चलते हैं, चलिए देखिए बहुत कुछ होता है पढ़ने को, पढ़ने को एनालिसिस करने को, चार्ट से लेकर के peer comparison, quarterly result, profit and loss, balance sheet, cash flow ratios, investor, बहुत कुछ होता है। लेकिन चलिए हम चलते हैं, कोई नहीं। अब आप देख लेंगे यहाँ पे हम ये रहा देखिए, ये है कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये रहा कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये 2010 से लेकर के 2021 तक का है दोस्तों, ठीक है। अब ऑपरेटिंग एक्टिविटी पर नजर मारिए, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आप क्या देख रहे हैं? ऑपरेटिंग एक्टिविटी में 2010 से लेकर के अब देखो यहाँ पे 2013 में माइनस हुआ है, ये थोड़ा गड़बड़ बात है भाई बिजनेस के लिए, क्यों माइनस हो रहा है? इसका मतलब कुछ दिक्कत आ रही है, ऑपरेट करने में दिक्कत आ रही है, पैसा कहीं फंसा हुआ है, इनके जो क्लाइंट है वो इनको पैसे नहीं दे रहे हैं, कुछ ना कुछ है। वो सब भी डिटेल, बहुत डिटेल्स हैं चीजों में। आज इसको मैं कल वाले डिस्कशन को यानी कि लास्ट वाली मीटिंग को आज खत्म कर रहा हूं और अगली मीटिंग से बिल्कुल फ्रेश टॉपिक से हम लोग डिस्कशन करें। मुझे उम्मीद है आप लोग अपडेट कर देंगे मुझे, और इस वीडियो को भी देखने के बाद अपडेट कर देंगे कि वीडियो से कुछ चीजें और क्लियर हुई या नहीं, मैं समझा पाया या नहीं। तो फिर हम लोग दोस्तों फिर आगे चलेंगे। तो देखिए यहाँ माइनस हुआ, फिर यहाँ पे माइनस तो है लेकिन फिगर कम है, इट मीन्स कुछ इंप्रूव हुआ, और यहाँ आके पॉजिटिव हो गया। तो आप इस चीज का अंदाजा लगाएंगे, यहाँ पे ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव और ये भी नेगेटिव है। दोस्तों यहाँ कुछ ना कुछ हो रहा है। बीईएल के लिए बहुत अच्छा साल है कि हम यहाँ निवेश करें, बल्कि यहाँ निवेश करें, 2014 में निवेश करें, 2014 में निवेश करें, क्योंकि 2014 में देखो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी पॉजिटिव है और ऑपरेटिंग एक्टिविटी नेगेटिव थी। मुझे यहीं से आइडिया लग गया कि ये कहीं ना कहीं इस नेगेटिविटी को खत्म करेगा मैनेजमेंट, या तो इस पैसे को यूज कर लेगा, और ये पैसा ज्यादा है। देखो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पैसा ज्यादा है, ऑपरेटिंग का कम है, तो इन्वेस्टिंग से अगर ये ऑपरेटिंग को भी खत्म करता है तो भी ये पॉजिटिव रहेगा। तो इस ऑपरेटिंग से भी कम से कम 20% का जंप मिलेगा एक साल में। लेकिन अगले साल जब क्वार्टरली रिजल्ट आए, फाइनली, फाइनली देखो मैंने कहा ना, ईयरली बेसिस पे इंपॉर्टेंस रखता है कैश फ्लो, क्वार्टरली बेसिस पे कोई खासा इंपॉर्टेंस कैश फ्लो की है नहीं, ना इतना आपको क्लियर करेगा। लेकिन 2015 में देख लो आप, ये बहुत जबरदस्त पॉजिटिव हुआ और ये नेगेटिव हो गया, यानी कि इसने अपने ये भी बिजनेस पैसे को यूज कर लिया और भी पैसा ले लिया, ठीक। उसके बाद फिर लगातार पॉजिटिव, यहां फिर गिरावट हुई है और यहां और गिरावट हुई है, यानी कि बीईएल ने 2014 के बाद 15-16 में अच्छा परफॉर्म किया है, 17-18 में फिर से दिक्कत रही है, लेकिन 19 से फिर इसके दिन बदले और इस बार देखिए बेहतरीन जबरदस्त स्टॉक निकल के आ रहा है। 2021 के मार्च में ऑपरेटिंग एक्टिविटी जस्ट डबल हुई है कैश फ्लो में, इन्वेस्टमेंट बाप रे 4 टाइम्स हुआ है आई थिंक, 600 का 4 गुना मान के चल रहे हैं मोटा मोटा।
एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटी कुछ खास नहीं बढ़ी। दोस्तों देखो, इस बात पे गौर करिए कि इतना ज़्यादा डेट वेट लिया नहीं है कुछ, सब लगभग है, लेकिन इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा हुआ है। यानी कि उसने अपने कैश को, ये जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कैश है, इन इस सबको अपने इन्वेस्टमेंट में लगाने का प्रयास किया है। और इन्वेस्टमेंट करना कंपनी के लिए अपने आप में एक बहुत अच्छा साइन है। आज इन्वेस्ट कर रहे हैं, कल कमाएँगे। भाई आज कारखाना लगा रहे हैं, कल को जब प्रोडक्शन होगी, उसकी जो रिटेन अर्निंग आएँगी, उससे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इंप्रूव होंगे और मार्जिन इंप्रूव होंगे। और ज़ाहिर सी बात है, जब ये सब इंप्रूव होगा तो डिविडेंड भी इंप्रूव होगा, और जब ये सब इंप्रूव होगा तो शेयर प्राइस भी इंप्रूव होगा, क्योंकि इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ़। ये एक थोड़ा विजन हमें लेके चलना होता है। अगर मैं ऐसी बात कर रहा हूँ, यहाँ से सिर्फ़ कैश फ्लो एक पैरामीटर है, अभी बहुत सारे पैरामीटर हैं, देख रहे हो? नीचे और फूफा बैठे हैं, ratio, debtor, inventor, inventory days, cash conversion cycle, cash conversion cycle भी इंप्रूव हुई है, देखो। कैश कन्वर्जन साइकिल इंप्रूव हुई है 260 डेज़ से 248 डेज़ हो गया। वर्किंग कैपिटल डेज़ है आरओसी बहुत सारी चीज़ें शेयर होल्डर पैटर्न किसका कैसे देखना है share holder pattern share holder pattern में ज़रूरी नहीं है कि प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ज़्यादा हो तो बहुत अच्छी कंपनी है। समझ रहे हैं? बहुत अच्छा हो रहा है। नहीं, मैंने कहा ना, हर चीज़ को अलग चश्मे से देखना पड़ेगा, वो सेक्टर वाइज डिसाइड करेंगे पूरी डिटेल में। तो ये सब चीज़ें हैं इसके अंदर तो मतलब अभी तो बहुत सारे पैरामीटर हैं, लेकिन कैश फ्लो के बेस पे भी हम थोड़ा ये आइडिया लगा सकते हैं। और कैश फ्लो इन चीज़ों को तो पूरा पूरा बताता है कि इन्वेस्टमेंट कहाँ हो रहा है और कैसे हो रहा है। तो अगर हम कैश फ्लो के बेस पे देखें 2014 से 15 में इंप्रूव हुआ है, 13 से तेरह चौदह, तेरह से चौदह में इंप्रूव, चौदह से पंद्रह में इंप्रूव, पंद्रह से सोलह में इंप्रूव। अब देखते हैं इसके चार्ट के ऊपर, ये लो इसका चार्ट ये रहा, मैक्सिमम पे कर रहे थे, ये रहा। अब जरा यहाँ आते हैं, देखिए, ये देखिए सात जनवरी 2014, 2014 में बढ़ना शुरू हुआ कि नहीं? हम 2015 में देखो आप आए नहीं आए ऊपर, देख लीजिए। तेरह में कहाँ थे? यहाँ थे। चौदह में यहाँ, पंद्रह में यहाँ, ठीक। उसके बाद सोलह सत्रह फिर गिरा, देखो गिर रहा है कि नहीं? और उसके बाद में फिर फिर इंप्रूव होना शुरू हुआ। अब जब ये डिप मारा आज देखो डिप मारने के पीछे वजह कोरोना काल भी था, वो तो सभी लोग डिप मारे, सारे ही लोग 2020 में तो हर बिज़नेस ने डिप मारा है, वो गोता लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन उसके बाद से आप देखिए रिकवरी, तो टेक्निकल आप लोग बताएँगे, जीतू भाई बताएँगे, राठौर साहब बताएँगे, सब लोग बताएँगे कैसे ब्रेकआउट हो रहा है, क्या हो रहा है, वो सब टेक्निकल कैंडल वैंडल। मैं तो खाली ये आंकड़ों को पढ़ना और डिस्कस करना सीख रहा हूँ दोस्तों। तो ये देख रहे हैं आप, आप देख लीजिए, यानी कि इस चार्ट के ऊपर हरकतें जो हो रही हैं वो कहीं ना कहीं इन सब चीजों की वजह से भी होती हैं। अभी क्लियर हुई कि बात नहीं आती। तो ये है, यहाँ पे इस बात को इस तरीके से समझना है। अब दूसरे नंबर पे जो चीजें समझने वाली हैं वो ये है कि जो कैश फ्लो है, इस कैश फ्लो का, ये जो कैश है ऑपरेटिंग में, इन्वेस्टिंग में और फाइनेंसिंग में, तीनों में यूज के अलावा कैसे और हम जाने कि कंपनी में एक क्वार्टर से दूसरे क्वार्टर में क्या होने वाला है, कैसे जाने, तो उसके लिए कैश फ्लो आपको हेल्प नहीं करेगा। उसके लिए हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स। क्या डिस्कस करेंगे? कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स। कंपैरेटिव स्टेटमेंट में क्या होता है, एक बिजनेस को हम दूसरे बिजनेस से कंपेयर करते हैं, या एक बिजनेस को यानी कि अपने आप को अपने आप से कंपेयर। तो दो तरीके के कंपैरिजन होते हैं, इंट्रा कंपैरिजन और इंटर कंपैरिजन। तो इंटर कंपैरिजन भी करते हैं और इंट्रा कंपैरिजन भी करते हैं। जैसे मान लीजिए मैं बर्जर पेंट को एशियन पेंट से कंपेयर करने लगूं और एशियन पेंट को एशियन पेंट से कंपेयर करना, मतलब खुद को अपने आप से कंपेयर करना, यानी कि पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में क्या इंप्रूवमेंट रहने वाले हैं, क्या है, वो कंपैरेटिव स्टेटमेंट बना के हम फोरकास्ट कर सकते हैं। यानी कि हम अभी रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट से दस दिन पहले हम उसको बना के फोरकास्टिंग जिसे कहते हैं कि हमारी उम्मीद है कि ऐसा हो सकता है, और उस हिसाब से आप उसमें फंडामेंटली आप ये देख के चार्ट में ये देखो कि रिजल्ट टाइम पे वो किस तरीके का एक्शन करता है स्टॉक, तो आप रिजल्ट इवेंट पे रिजल्ट्स पे पोजीशन बना सकते हैं। ऐसा मेरा विचार है, बाकी आप लोग देखिए कैसे करना है, मुझे भी बताइएगा, फिर मैं भी वैसे करूँगा। आज के लिए दोस्तों मैं समझता हूँ इतना बहुत है, अभी मेरी क्लास है तो क्लास के बाद ही मैं फिर बात करूँगा। आज के लिए इतना, इसके लिए धन्यवाद।